पाप मचनी एक दशी 2019 से इस दिन व्रत करने से मिलेगी अंजाने में किये गए पापों से मुक्ती हिंदू कलेंडर के अनुसार प्रत्यक वर्ष 24 एक आजशिया होती है जब अधिक मास या मलमास आता है तब इनकी संख्या बढ़कर 26 हो जाती है हिंदू धर्म में कहा गया है कि संसार में उत्पन होने वाला कोई भी ऐसा मनिश्य नहीं है जिससे जाने अंजाने पाप नहीं हुआ हो पाप एक प्रकार की गलती है जिसके लिए हमें दंड भूगना होता है परंतु शास्त्रों के अनुसार पाप मोचिनी एकादशी का वरत रख कर पाप के दंड से बजा जा सकता है पुराणों के अनुसार चैत्र कृष्ण पक्ष की एकादशी को पाप मोचिनी कहते हैं जिसका अर्थ है पाप को नश्ट करने वाली एक कथा के अनसार स्वयम भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा था कि राजामान धाता ने एक समय में लोमश रिशी से जब पूछा कि मनुश्य जो जाने अंजाने पाप कर्म करता है उससे कैसे मुक्त हो सकता है तब उन्होंने इस दिन की महता वर्णित की थी मोहित हो गई और उन्हें अपनी और आकर्शित करने हे तू येपन करने लगी कामदेव भी उस समय उधर से गुजर रहे थे कि उनकी नजर अपसरा पर गई और वे उसकी मनोभावना को समझते हुए उसकी सहायता करने लगे अपसरा अपने येपन में सपल हुई और रिशी कामपीरत हो गे और काम के वर्ष में होकर शिव की तपस्या का वरत भूल गे कई वर्षों के बाद जब उनकी चेतना जगी तो उन्हें ये हसास हुआ कि वे शिव की तपस्या से विरत हो चुके हैं थब उस अपसरा को तपस्या भंग करने का दोशी मानकर कृदित रिशी ने उसको श्राप दे दिया कि तुम पिशाचनी बन जाओ, श्राप से दू, खी होकर वह रिशी के पैरों पर गिर पड़ी और मुक्ती के लिए विंती करने लगी, थब रिशी ने उसे विधी सहित चे अपना सुंदर उप्राप्त करके वेह स्वर्ग के लिए प्रस्थान कर गई, इस व्रत के विशह में भविश्योत्तर पुराण में विस्तार से वर्णन किया गया है, इस व्रत में भगवान विश्नु के चतुर भुजरूप की पूजा की जाती है, व्रत का आरंब दश्म सहित विश्नु जी की पूजा करें, पूजा के बाद भगवान के समक्ष बेट कर व्रत की कथा का पठ अत्व अश्रुवन करें, एक काद शीतिति को जागरन करने से कई गुणापोनी मिलता है, अत्थ, रात में निराहार रहकर भजन की इरतन करते हुए जागरन करें, इस झाल झाल